BSc agriculture six semester, subject crop improvement, second rabi crop. Question number एक, गेहूँ में प्रोटीन की मात्रा होती है तो उसमें आठ से दस प्रतिशत प्रोटीन की मात्रा होती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, गेहूँ के लिए उपयुक्त तापक्रम होता है तो वह 25 से 40 डिग्री सेंटीग्रेड होता है उपयुक्त तापक्रम। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, गेहूँ की पहली सिंचाई किस अवस्था पर करनी चाहिए? तो वह सी आर आई अवस्था पर करनी चाहिए एवं 20 से 25 दिन के बाद। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, गेहूँ के दाने में कार्बोहाइड्रेट कितने प्रतिशत होता है? तो वह बासठ से इकहत्तर प्रतिशत कार्बोहाइड्रेट होता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, गेहूँ की बुआई में बीज दर कितनी होती है? तो गेहूँ की पछेती यानी पछेती जो पिछली बुआई होती है तो उसकी 125 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर होती है। क्वेश्चन नंबर छः, डिबलर की खूंटियों की लंबाई कितनी होती है? तो वह 7.5 सेमी होती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, सात नंबर, गेहूँ के अंकुरण के समय कितना तापक्रम उचित रहता है? तो 20 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, आलू की दो कतारों के बीच गेहूँ की कितनी कतार बो सकते हैं? तो एक कतार को बो सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, नौ नंबर, जौ के दाने में प्रोटीन व कार्बोहाइड्रेट कितना होता है? तो प्रोटीन चौदह परसेंट एवं कार्बोहाइड्रेट अड़सठ परसेंट पाया जाता है। भारत में सर्वाधिक जौ किस राज्य में उगाया जाता है? तो यह हमारे उत्तर प्रदेश में उगाया जाता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, हिमानी किस फसल की जाति है? तो वह जौ की जात है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, चने का उपकुल है पेपोलिनोसी कुल है चने का। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, तेरह नंबर, चने का भूसा किसके कारण नमकीन होता है? तो वह मैलिक एसिड व ऑक्जेलिक एसिड के कारण नमकीन होता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, स्कर्वी रोग में चने देने से लाभ होता है तो वह अंकुरित चने देने से लाभ होता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, काबुली चने की बीज दर कितनी होती है? तो उसकी बीज दर 100 से 125 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर होती है। क्वेश्चन नंबर 16, चने के बीज को भूमि में कितनी गहराई पर बोते हैं? तो 6 से 8 सेंटीमीटर गहराई पर बोते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, देसी मटर को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो उसे फील्ड पी के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, गार्डन पी का वानस्पतिक नाम है तो इसका पाइसम सेटाइवा होर्टेंस नाम है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट उन्नीस नंबर, मटर में प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है तो वह बाईस परसेंट मटर में प्रोटीन की मात्रा होती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, मटर की पहली सिंचाई बुआई के कितने दिन बाद और कब करनी चाहिए? तो 45 दिन बाद फूल निकलने के समय करनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, मटर की हरी फलियों की उपज प्राप्त होती है तो वह 80 से 120 कुंटल प्रति हेक्टेयर प्राप्त होती है। क्वेश्चन नंबर 22, मसूर की खेती प्रमुख रूप से किस लिए की जाती है? तो वह दाने के लिए मसूर की खेती की जाती है। मसूर के दाने में मसूर के दाने में प्रोटीन की मात्रा 24.2 परसेंट पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, भारत के किस राज्य में मसूर सर्वाधिक उगाया जाता है? तो वह उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक उगाया जाता है, यूपी। क्वेश्चन नंबर 25, अगेती बुआई में मसूर की बीज दर रखते हैं तो उसकी बीज दर 25 से 30 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर रखते हैं। मसूर से दाने की उपज प्राप्त होती है 25 20 से 35 कुंटल प्रति हेक्टेयर प्राप्त होती है। संसार में सबसे अधिक आलू खाया जाता है तो वह जर्मनी में खाया जाता है। आलू में कार्बोहाइड्रेट कितना पाया जाता है? तो आलू में 18 से 22 परसेंट कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, आलू की जन्मभूमि मानी जाती है तो दक्षिणी अमेरिका या मेक्सिको माना जाता है। देहरादून की पहाड़ियों में सर्वाधिक किसने आलू उगाया? तो मेजर यंग ने आलू उगाया। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, स्कर्व रोग से बचाने के लिए आलू के बीज का उपचार किस दवाई से करते हैं? तो एरि, एरिटान से करते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट बत्तीस नंबर, आलू की सुषुप्तावस्था तोड़ने के लिए किस रसायन का प्रयोग करते हैं? तो थायोयूरिया का प्रयोग करते हैं। आलू के बीज में कितनी आंखें रोग रहित होनी चाहिए? दो से तीन रोग रहित होनी चाहिए। केंद्रीय आलू आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? शिमला, हिमाचल प्रदेश में स्थित है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, जई के चारे की औसत उपज मिलती है 400 से 600 कुंटल प्रति हेक्टेयर प्राप्त होती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट छत्तीस नंबर, बरसीम का क्रोमोजोम नंबर होता है तो उसका 16 होता है, गुणसूत्र संख्या 16 होती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, बीड़ी तम्बाकू में कितने प्रतिशत निकोटीन पाया जाता है? सात पॉइंट पच्चीस परसेंट निकोटीन पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, हुक्का तम्बाकू में निकोटीन पाया जाता है तीन पॉइंट डबल जीरो से सात पॉइंट दस परसेंट तक पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, आलू के, आलू को किस राज्य में तम्बाकू सर्वाधिक उगाया जाता है? तो यह आंध्र प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, उत्पादन की दृष्टि से इसका स्थान है। आज का क्वेश्चन यही लास्ट। प्लीज चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूले। जो भी कोई डाउट हो कमेंट कर सकते।